एक समय की बात है, एक हलचल भरे एंथिल में एंडी नाम की एक डरपोक छोटी चींटी रहती थी। जबकि अधिकांश चींटियाँ भोजन इकट्ठा करने और आगामी सर्दियों की तैयारी में व्यस्त थीं, एंडी हर चीज से डरता था। वह अंधेरी सुरंगों से डरता था, बड़ी चींटियों से डरता था और एंथिल से परे जाने से डरता था। एक धूप भरी सुबह जब एंडी ने अपने दोस्तों को भोजन इकट्ठा करने के लिए एंथिल से बाहर निकलते देखा, तो उसे अपराध बोध की पीड़ा महसूस हुई। वह मदद करना चाहता था, लेकिन डर से स्तब्ध था। अंदर ही अंदर वह जानता था कि उसे अपनी चिंताओं पर काबू पाने की जरूरत है। उस दोपहर जब एंडी एंथिल में अकेला बैठा था, उसने पास की झाड़ियों से मदद के लिए हल्की सी चीख सुनी। ये मकड़ी के जाल में फंसी एक तितली थी, जो मुक्त होने के लिए संघर्ष कर रही थी। एंडी का दिल जोरों से धड़क रहा था, लेकिन उसे अपने दोस्तों और उनकी हर दिन दिखाई जाने वाली बहादुरी की याद आई। वह तितली को कष्ट नहीं होने दे सकता था। अपना सारा साहस जुटाकर एंडी मकड़ी के जाल की ओर दौड़ा और मकड़ी द्वारा उसे रोकने की कोशिशों से बच गया। अपने छोटे लेकिन दृढ़ जबड़ों से वह रेशमी धागों को चबाने लगा। यह एक चुनौतीपूर्ण कार्य था और एंडी डरा हुआ था, लेकिन वह हार नहीं मान सकता था। अनंत काल की अनुभूति के बाद वह तितली को मुक्त कराने में कामयाब रहा। कृतज्ञ तितली ने एंडी को धन्यवाद दिया और चमचमाती धूल का निशान छोड़कर उड़ गई। एंडी अपने साथी चींटियों के बीच एक नायक बनकर एंथिल में लौट आया। उसके दोस्त उसकी बहादुरी से आश्चर्यचकित थे और उसके साहस का जश्न मना रहे थे। उस दिन के बाद से एंडी इतना डरपोक नहीं रहा। उन्होंने महसूस किया कि साहस डर का अभाव नहीं था, बल्कि डर होने पर भी सही काम करने का दृढ़ संकल्प था। उसने सीखा था कि हर कोई, चाहे वह कितना भी छोटा क्यों ना हो, अपने डर का सामना करके बड़ा बदलाव ला सकता है। कहानी का सार यह है कि बहादुरी डर की अनुपस्थिति नहीं है, बल्कि जरूरत पड़ने पर उस पर काबू पाने की ताकत है। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें और और भी अद्भुत कहानियां सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।